5000 साल पुराना ये गुफा है और यहाँ पे मैं आ पहुँचा हूँ। तो ये ना रावण का ना ये सीक्रेट पैलेस हुआ करता था। गुफा के बिल्कुल अब मिडल पार्ट तक हम पहुंच चुके हैं। अब थोड़ी बहुत सांस लेने में दिक्कत हो रही है। उस ज़माने में कैसे रहता होगा रावण, क्योंकि यहाँ ना धूप है ना फ्रेश एयर है, कुछ नहीं है और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ चमगादड़ हैं। गुड मॉर्निंग गाइस एंड स्वागत करता हूँ फिर से आपका एक नई वीडियो में। मेरा नाम है मयंक और आप लोग देख रहे हो nomadic mayank को। आज मेरा एला में है तीसरा दिन और आज मैं यहाँ पे बहुत ही स्पेशल जगह पे जाने वाला हूँ। उस जगह का नाम है नील दिया पोकुना। एक्चुअली उस जगह पे ना बहुत ही बड़ा सीक्रेट केव है और ऐसा माना जाता है कि वहाँ पे रावण की एक पैलेस हुआ करती थी उस केव के अंदर, और उस केव के नीचे एक बहुत ही बड़ा पॉन्ड है, बहुत ही बड़ा लेक है। तो नील दिया पोकुना का मतलब होता है भाई, नील मतलब नीला, दिया मीन्स पानी और पोकुना का मतलब होता है lake. Excuse me, I wanted to go to the Nil Diya Pokuna.
Yeah.
Yeah, this way?
But there's a lot walking.
Huh? No, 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 I am taking a bus. Thank you. तो भाई कर्दगोला नाम की जगह पे आपको जाना पड़ेगा। मैंने लास्ट वीडियोस में आपको दिखाया था रावण की उस रहस्यमय गुफा का राज और रावण का जो झरना था जहाँ पे रावण नहाया करता था, वो भी जगह मैंने आपको लास्ट वीडियो में दिखाया होगा। और आज मैं जाने वाला हूँ गाइस लंकाधिपति रावण का सीक्रेट केव देखने के लिए। पीछे आपने बोर्ड देखा होगा और यही है रास्ता नील दिया पोकुना के लिए। यहाँ से करीब नील दिया पोकुना केव 3 किलोमीटर है और मैं वॉकिंग करके जाने वाला हूँ। पानी ज़रूर लेकर के आना और कुछ थोड़ा बहुत खाने के लिए ज़रूर लेकर के आना, नहीं तो डिहाइड्रेशन का शिकार हो जाओगे। ये इलाका जंगली जानवरों का है, देख रहे हो आप, सब घने घने जंगल है और जंगलों के बीच से रास्ता निकल रहा है।
अगर आ गया कोई जंगली जानवर तो फट जाएगी भाई। मैं फाइनली पहुंच चुका हूं नील दिया पोकुना केव के पास और यहाँ से जंगलों के अंदर 500 मीटर, राइट, 500 मीटर यहाँ से जंगलों के अंदर मुझे जाना है। एक और बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको ये बता देता हूँ कि आप इस जगह पे ना अकेले नहीं जा सकते हो, आपको एक टूरिस्ट गाइड लेना पड़ेगा, क्योंकि जहाँ मैं जाने वाला हूँ वो जगह बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है और लिटरली आप अकेले जाने की कोशिश करोगे तो आपकी जान भी जा सकती है उस जगह पे और वहाँ पे कोई भी हेल्प करने वाला नहीं होगा। बाकी मुझे थोड़ी थोड़ी यार अब फीलिंग आ रही है, बिल्कुल एडवेंचर वाली, एक्सप्लोरर वाली फीलिंग आ रही है। ऐसा लग रहा है यार बियर गिल्स की शूटिंग वगैरह चल रही है। यार आज से पहले ना मैंने कभी भी ऐसी ख़तरनाक केव को एक्सप्लोर नहीं किया है। जो पहला मेरा केव था वो रावण का केव था, जो मैंने आपको वीडियो में दिखाया था, उस जगह पे मैं गया हूँ। लेकिन ये वाली केव बहुत इंटरेस्टिंग है यार। एंट्रेंस देख रहे हो आप लोग, यही है रावण का सीक्रेट केव। भाई मैं यहीं से जाने वाला हूँ नीचे की तरफ, और नीचे ऑलरेडी यार कुछ लोग हैं, काफ़ी ज़्यादा सीक्रेट केव है ये। ओके तो यार अभी अपने भाई ने दिया है हेडलैम्प, नीचे काफ़ी ज़्यादा अंधेरा है तो मैं हेडलैम्प लगाऊंगा और उसके बाद मैं नीचे जाऊंगा यार।
Coming, sir.
Guys मैं फाइनली एंटर हो रहा हूँ नीचे की तरफ और वाकई बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग एक्सपीरियंस है यार। डेप्थ है इसकी वो करीब 800 मीटर बता रहे थे ये। सच बताऊं मुझे इससे पहले ना इतना ज़्यादा डर कभी नहीं लगा था जितना आज डर लग रहा है मुझे, क्योंकि आप डेप्थ देख रहे हो, डेप्थ कहाँ तक जा रहा है ये, आप देखो कितना गहरा है यार ये गुफा अंदर से।
Sir, head down. Sir, head down.
Head down
Yeah.
भाई, हेड डाउन करके नीचे निकलना पड़ रहा है सच में। भाई गुफा के बिल्कुल अब मिडल पार्ट तक हम पहुंच चुके हैं और सच बताऊं तो यार अब थोड़ी बहुत सांस लेने में दिक्कत हो रही है, ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ी बहुत हो रही है। और नीचे भाई बिल्कुल भी फ्रेश एयर नहीं आ रहा है।
ඒ මාත් ගන්න කියන්නේ.
गजब का एक्सपीरियंस है, मैं पहली बार ऐसा एक्सपीरियंस कर रहा हूँ यार। और केव अंदर से काफ़ी बड़ा है, हर जगह से पानी आ रहा है ना, तो यहाँ का जो सरफेस है वो काफ़ी ज़्यादा स्लिपरी है। एक भी बार आपका पैर फिसला और आप गए काम से। ये ना कभी रावण का, this is used to be a Ravana palace, right?
Yeah, round.
Ravana palace and there is also a pond inside, right?
Oh.
तो ये ना रावण का ना ये सीक्रेट पैलेस हुआ करता था बहुत पहले रावण के टाइम पे। और आप देख रहे हो यहाँ के साइलेंस को महसूस करो यार, इतना ज़्यादा साइलेंस है। आगे जा कर के मैं अभी आपको एक लेक दिखाने वाला हूँ। और काफ़ी दिनों तक रावण आकर के यार यहाँ पे रहा करता था इस सीक्रेट केव में। बहुत ही कम लोगों को यहाँ तक कि एला में बहुत कम लोगों को इस जगह के बारे में पता है। जैसे जैसे मैं नीचे बढ़ता जा रहा हूँ ना यार, मेरा सांस फूल रहा है भाई, पसीने से मेरा बनियान, मेरा टी शर्ट सब कुछ गीला हो चुका है।
You come in very big place. This.
This is very big place,
Yeah, this area very big.
very big.
Yeah, looking so.
भाई ज़मीन के 800 मीटर नीचे रावण का सीक्रेट पैलेस। मैं उस जगह पे खड़ा हूँ जहाँ पे एक ज़माने में रावण रहा करता था। यही है रावण का सीक्रेट पैलेस। तो मैंने आपको बताया था कि रावण ने अंदर ही अंदर एक टनल वगैरह बनवाया था। वो एक जगह से दूसरे जगह टनल के रास्ते जाया करता था। यहाँ पे भी उस टनल के सुराख मिले हैं। वेरी स्लिपरी, बहुत ही ज़्यादा रिस्की है यहाँ पे आना। अभी मैं देख रहा हूँ मेरा लोअर ओवर जो भी था वो पूरी तरीके से गीला हो चुका है।
Head down, coming. Then water.
There is water 680 meters down going diving man, oh
Yeah. Going. Diving man. Yeah. Going to no, going, no finish. Sir.
no finish.
Yeah.
अपने टूरिस्ट भाई बता रहे थे कि जो नीचे आप लोग वाटर देख रहे हो उसका भाई कोई अंत नहीं है, मतलब अभी तक उसका अंत पता नहीं चला है। सिर्फ वो थोड़ी दूर तक ही आप लोग नहा सकते हो, वहाँ प्रॉपर बैरिकेटिंग लगा हुआ है। और अभी मैं जा रहा हूँ वहाँ पे।
अब ये देखो यार यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, this is 5000 year old land and it is your duty to protect it. देख रहे हो 5000 साल पुराना ये गुफा है और यहाँ पे मैं आ पहुँचा हूँ। सो गाइस मैं इस वक्त गुफा के अंदर हूँ और मैं जा रहा हूँ इसमें स्विमिंग करने के लिए। आप ये क्लियरनेस देख सकते हो कितना ज़्यादा क्लियर है यार ये, आप देख लो पानी बिल्कुल साफ है। देख रहे हो आप लोग पानी कितना ज़्यादा साफ है और बिल्कुल आप नीचे तक देख सकते हो वो वाली जगह। और there is no end, right?
No, no
No end and 600 metre deep,
680 meters square.
680 metres. ओह भाई अपने बता रहे हैं कि यार अंदर से ना काफ़ी ज़्यादा गहरा है, तो मैं ज़्यादा दूर नहीं जाऊंगा। हालांकि मुझे स्विमिंग अच्छी खासी आती है लेकिन मैं ज़्यादा दूर नहीं जाऊंगा। आवाज़ गूंज रही है यार, आवाज़ देख रहे हो कितनी ज़्यादा गूंज रही है। गाइस नील दिया पोकुना जो बहुत ही ज़्यादा रहस्यमयी गुफा है। अभी मैं थोड़ी देर स्विमिंग करने के बाद यहाँ से निकलूँगा, लेकिन सच बताऊँ तो मेरी लाइफ का यार अभी तक का सबसे डरावना, सबसे अमेजिंग और सबसे बेहतरीन एक्सपीरियंस है। मैं अंदर से काफ़ी ज़्यादा डरा हुआ हूँ क्योंकि उधर जब आप लोग नज़र डालोगे ना उस साइड में तो ये पता नहीं चल पाया है कि अभी वो कितना ज़्यादा अंदर है और कितना ज़्यादा गहरा है। आगे आगे आप चलते चले जाओगे तो ये और ज़्यादा गहरा और ज़्यादा अंदर चला जाएगा। एक सीक्रेट केव के अंदर इतना बड़ा स्विमिंग पूल या इतना बड़ा पॉन्ड होना, इतना बड़ा लेक होना अपने आप में ही कितना ज़्यादा रहस्यमयी है। और ये पूरी जगह ज़मीन से करीब 800 मीटर नीचे है ये वाली जगह। जितना आना मुश्किल है ना उससे कहीं ज़्यादा यहाँ से निकलना मुश्किल है भाई। सिर्फ वही आ पाएगा ना जिसको हार्ट वगैरह की बीमारी नहीं है, क्योंकि ये जगह काफ़ी ज़्यादा कंजस्टेड है और इस जगह पे बिल्कुल भी फ्रेश एयर नहीं है और गर्मी, पसीना, मच्छर और चमगादड़ चारों तरफ भरे हुए हैं, बहुत ज़्यादा है।
अभी बाहर निकलता हूँ, बाहर निकल के अंदर मेरे साथ जो जो एक्सपीरियंस हुआ मैं आपको वो बताऊंगा। ये रहा केव, ये जो आप लोग केव देख रहे हो यही रावण का सबसे मिस्टीरियस और सबसे रहस्यमयी गुफा था। उस ज़माने में 5 से 10 हज़ार साल पहले हुआ करता था। और अभी मैं केव से अंदर जा कर के बाहर आया हूँ। अपने भाई बता रहे हैं कि 20 साल पहले ये केव ढूंढा गया था। And this is only one in Sri Lanka,
Yeah, only one Sri Lanka.
only one. ये केव इकलौता श्रीलंका में ऐसा केव है जो ज़मीन के 800 मीटर नीचे है। और भाई मैं एक और चीज़ आपको बता दूं कि अगर आप केव में आना चाहते हो, सच बता रहा हूँ, दिल बहुत बड़ा करके आना और बहुत मजबूत करके आना, क्योंकि अंदर जिसको अगर दिल की बीमारी है, जिसको कोई भी बीमारी है ना, और जिसको अंदर डर लगता है अंधेरे से या बंद जगह से, या जिसको सांस लेने में तकलीफ़ है, वो मत आना। लिटरली आपके लिए बहुत ख़तरनाक साबित हो सकता है अंदर वाली जगह। आपने देखा पूरी वीडियो, अंदर कितना अंदर हम लोग गए थे और कितना ख़तरनाक था। तो मत आना जिसको कोई भी बीमारी हो। अगर आप लोग आते हो ना तो आप इनसे कांटेक्ट कर लेना और ये अपने भाई आपको नीचे लेकर के जाएंगे। How much is the amount for if you wanted to visit the cave?
Mount?
How much money if anyone wants to go to the cave?
Tourist people, sir.
2500।
Yeah.
2500 से 3000 श्रीलंकन रुपीज़ लगेंगे टूरिस्ट के लिए। मैं अब वीडियो को एंड करने जा रहा हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा।